Welcome back to Paper Hacker. अब हम बात करेंगे सेकंड यूनिट की, ठीक है। तो फर्स्ट यूनिट हमारा यहाँ पर खत्म हो चुका है। अब हम बात करेंगे यूनिट आपका कौन सा हो जाएगा, सेकंड, ठीक है। यूनिट आपका सेकंड हो जाएगा, ठीक है। फर्स्ट यूनिट हमने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। सेकंड यूनिट आपका क्या है, कहाँ से कहाँ तक है, तो ये हो जाएगा आपका टीनोफोरा टू प्लेटी हेलमिन प्लेटी हेलमिन्थीज कह लो या निमेथेलमिन्थीज, निमेथेलमिन्थीज, ठीक है, या इसको प्लेटी हेलमिन्थीज भी कहते हैं, ठीक है, प्लेटी हेलमिन्थीज, या इसी को एस्केलमिन्थीज भी कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं, एस्केल, हाँ यहाँ लिख दे रहा हूँ मैं, ठीक है। प्लेटी हेलमिन्थीज को एस्केलमिन्थीज भी कहते हैं, एस्केलमिन्थीज, ठीक है। तो यूनिट आपका है, ठीक है, पोरीफेर टीनोफेरा से कहाँ तक, निमेथेलमिन्थीज, ठीक है। निमेथेलमिन्थीज को ही हम क्या कहते हैं, प्लेटी हेलमिन्थीज, ठीक है, या इसी को हम क्या कहते हैं, एस्केलमिन्थीज, ठीक है। तो ये दो तीन तरीके से आपसे पूछ सकता है, ठीक है, निमेथेलमिन्थीज या प्लेटी हेलमिन्थीज या आपका एस्केलमिन्थीज, ठीक है। तो ये आपका यूनिट टू है, ठीक है। हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं zoology की, ठीक है। क्या हो जाएगा आपका zoology आपका थर्ड ईयर हो जाएगा, ठीक है। और सेमेस्टर आपका फिफ्थ है और पेपर आपका कौन सा है, फर्स्ट वाला पेपर है, ठीक है। तो अब तक हमने फर्स्ट यूनिट कंप्लीट कर ली। अब हम बात कर रहे हैं कौन से की, यूनिट आपका जो है सेकंड यूनिट, ठीक है, ठीक है। zoology zoology पेपर आपका कौन सा है, फर्स्ट, ठीक है। और सेमेस्टर आपका सेमेस्टर आपका हो जाएगा फिफ्थ, ठीक है। तो ये आपका थर्ड क्वेश्चन है, ठीक है। लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर पढ़ रहे हैं, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका थर्ड है। इससे पहले हमने फर्स्ट और सेकंड, ठीक है, दो क्वेश्चन हम लोगों ने पढ़ लिए, ठीक है, उनको आप देख लेना। उसके बाद हम लोग इसके बारे में डिस्कस करते हैं। चलिए शुरू करते हैं, क्या पूछ रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपका लॉन्ग वाला है। <clears throat> कह रहा है कि परजीवी जीवन के आधार पर प्लेटी हेलमिन्थीज संघ के प्राणी की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक अनुकूलताओं का वर्णन कीजिए, ठीक है। परजीवी जीवन के आधार पर, ठीक है। परजीवी जीवन क्या होता है, कोई भी <clears throat> मान लो एक जीव है, ठीक है, ये ए एक जीव है और ये बी क्या है, दूसरा जीव। ए अगर बी के या तो शरीर के बाहर है या शरीर के अंदर है, ठीक है, रहकर अपना पोषण प्राप्त करे, ठीक है, तो ऐसे संबंध को हम क्या कहते हैं, सह पर सहजीवी संबंध। लेकिन ये क्या होगा, ए इससे पोषण प्राप्त करेगा, ठीक है, बी से, तो ये क्या हो जाएगा आपका परजीवी हो जाएगा, कौन आपका ए, ठीक है, तो जो बी से पोषण को प्राप्त करेगा, ठीक है। तो इसमें क्या बताना है, प्लेटी हेलमिन्थीज संघ के प्राणी की संरचनात्मक, ठीक है, एवं क्रियात्मक अनुकूलताओं का वर्णन आपको करना है, ठीक है। Give the structural and functional adaptation, ठीक है, of platyhelminthes to the parasite parasitic mode of life, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये क्या होता है आपका, <clears throat> देखो यहाँ से कह रहा है किन्हीं दो जंतुओं के बीच वह संबंध, ठीक है। तो अभी हमने देखा था ए और बी, ठीक है। तो ये कोई हमारे दो जंतु हैं ए और बी, इनके बीच में वह संबंध जिसमें एक जंतु दूसरे जंतु पर रहता है, एक जंतु दूसरे जंतु पर, ठीक है। तो ए हमारा किस पे रहेगा, ए अगर हमारा बी पे रहेगा तो जो ए हो जाएगा ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा परजीवी भाई, क्या हो जाएगा, परजीवी। और बी पर रहेगा तो बी हमारा क्या कहलाएगा, बी हमारा क्या कहलाएगा, <clears throat> परपोषी, क्या कहलाएगा, परपोषी, ठीक है। तो दूसरे पर रहता है, उससे ही अपना भोजन प्राप्त करता है, ठीक है, तथा उसी के द्वारा स्वयं की रक्षा करता है और उसी के द्वारा क्या करेगा, अपने आप की रक्षा करेगा। लेकिन इसके बदले में परपोषी को कोई लाभ नहीं पहुंचता है। ये जो बी भाई साहब हैं इनको कोई भी प्रॉफिट नहीं मिलेगा, ठीक है। प्रॉफिट किसको मिलेगा, केवल आपके ए वाले को मिलेगा, ठीक है। अर्थात अब इसको यह कह लो कि जो आपका परजीवी होता है, ठीक है, परपोषी पर अपना जीवन निर्वाह करता है, ठीक है, अपना जीवन व्यतीत करता है किस पर, परपोषी पर, ठीक है, किसी दूसरे पर, और उसको हानि भी पहुंचाता है, ठीक है, उसको हानि होती है, कह रहा है परजीविता कहलाता है, ठीक है। तो ये संबंध क्या कहलाता है, परजीविता कहलाता है, ठीक है, पैरासिटिज्म कहलाता है। कभी कभी परजीवी द्वारा परपोषी पर परजीविता इतनी हानिकारक हो जाती है कि परपोषक की मृत्यु तक हो जाती है, ठीक है। तो कभी कभी जो आपका <clears throat> परजीवी होता है, ठीक है, उसकी जो परजीविता होती है वो इतनी हानिकारक हो जाती है कि कभी कभी क्या हो जाता है कि जो आपके परपोषी होता है उसकी क्या हो जाती है, डेथ भी आपको देखने को मिल जाती है, ठीक है, तो मृत्यु भी उसकी हो जाती है, ठीक है। बात करें कि टीनिया में परजीवी अनुकूलन, ठीक है, तो यहाँ पर क्या बात कर रहा है, टीनिया, ठीक है। तो टीनिया क्या है आपका, ये आपका platyhelminthes संघ का एक आपका क्या है, प्राणी है, ठीक है। तो इसकी हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं, ठीक है, platyhelminthes संघ की बात कर रहा है। तो हमने एग्जाम्पल के लिए है टीनिया, तो पैरासिटिक एडेप्टेशन इन टीनिया, ठीक है। कह रहा है कि टीनिया कशेरुकियों में पाया जाने वाला आंत्र आंत्र का अंतः परजीवी है, ठीक है। तो टीनिया क्या होता है, कशेरुक, जिनमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है उन वो सभी क्या होते हैं, हमारे कशेरुक होते हैं, ठीक है। तो कशेरुकियों में पाया जाने वाला आंत्र का अंतः परजीवी है, ठीक है, यानी कि हम लोगों की आंत में ये जो टीनिया होता है, टीनिया, तो ये टीनिया क्या करता है, हम लोगों की आंत में रहता है, ठीक है। कहाँ रहता है, आंत में रहता है, ठीक है। अपने वातावरण की आवश्यकताओं के अनुरूप इनमें बहुत से आकारिक परिवर्तन होते हैं, ठीक है। तो अपने वातावरण के अनुसार, ठीक है, ये क्या करते रहते हैं, अपने आकारिक परिवर्तन करते रहते हैं। परजीवी अनुकूलताओं के अंतर्गत हुए परिवर्तनों का अध्ययन निम्नलिखित शीर्षों के अंतर्गत किया जा सकता है, ठीक है। तो इनमें जो परिवर्तन होता है, ठीक है, परजीवी अनुकूलताओं के अंतर्गत इनमें जो परिवर्तन होता है उन सभी का अध्ययन हम निम्न प्रकार से करते हैं, ठीक है। तो पहला हमारा प्रकार क्या हो जाएगा कि बाह्य आकारीय अनुकूलन, ठीक है। तो इसमें जो बाह्य आकारीय अनुकूलन होता है, जैसे हम एक्सटर्नल एडेप्टेशन कहते हैं, ये किस तरह से होता है और क्या इसमें परिवर्तन देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट पॉइंट लिखना है क्या, कह रहे कि शरीर पृष्ठ अधर अक्ष में चपटा होकर फीते के आकार का हो जाता है, ठीक है। कैसा हो जाता है? अधर अक्ष में, यानी कि अधवर मतलब कि जो पूरा शरीर है उसके लगभग आधे अक्ष से कैसा हो जाता है, ये चपटा सा हो जाता है। किसके तरह? फीते के आकार का चपटा सा हो जाता है, ठीक है। पहली बात, जब ये परिवर्तन करता है तो शरीर कैसा हो जाता है? चपटा होकर फीते के आकार का हो जाता है, ठीक है। दूसरी बात कि शरीर का जो अगला सिरा होता है, ठीक है, जिसे हम शीर्ष कहते हैं, ठीक है, अगला सिरा शीर्ष यानी कि scolex आसंजक अंग के रूप में परिवर्तित हो जाता है। तो इसका शीर्ष कैसा, अगला सिरा कैसा हो जाता है? शीर्ष बना लेता है, ठीक है, scolex, ठीक है, एक इस तरह की संरचना बना लेता है, ठीक है, परिवर्तित होकर। दूसरी बात आ, हो जाता है, कह रहा है चिपकने के लिए शीर्ष पर चार चूसक तथा बहुत से हुकों की दो पंक्तियां होती हैं। तो शीर्ष पर क्या लगे रहते हैं? चार चूसक लगे रहते हैं, ठीक है, जो क्या कर सकर जिन्हें हम कहते हैं, ठीक है, तो वो चूस कर उस पर क्या हो जाते हैं? चिपक जाते हैं, ठीक है। नंबर तीन क्या लिखना है कि गर्दन वाले भाग में जीवन पर्यंत बने खंड काटते हुए काटते रहने की क्षमता होती है, ठीक है। क्या कह रहा है? जो गर्दन वाला भाग होता है उसमें जीवन पर्यंत यानी कि पूरे जीवन लाइफ साइकिल के लिए नए खंड काटते रहने की क्षमता होती है, यानी कि नए नए खंड बनने की क्षमता होती है, ठीक है। तो ये नए नए सेगमेंट इसमें क्या होते हैं? बनते रहते हैं पूरे जीवन भर, जिसके फलस्वरूप यानी कि जिसके दौरान परजीवी जीवन पर्यंत यानी कि जीवन भर आकार में वृद्धि करता रहता है, ठीक है। तो नए नए खंड काटने की उसकी क्या होती है? क्षमता होती है, नए नए खंड बनाता जाता है और वो क्या करता रहता है? जो हमारा परजीवी होता है वो पूरे जीवन भर क्या करता रहता है? वृद्धि करता रहता है, ठीक है, आकार में, ठीक है। थर्ड पॉइंट, फोर्थ में क्या लिखेंगे कि शरीर में देह खंडों यानी कि देह मतलब उसके शरीर के खंडों की संख्या बहुत अधिक होती है, ठीक है। जैसे ये देह बनी हुई है, इसमें इस तरह के जो खंड होते हैं वो कैसे होते हैं? बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है, ये देह खंड होते हैं। और प्रत्येक देह खंड में नर तथा मादा जनन अंगों की एक एक जोड़ी पाई जाती है। ये एक आपका देह खंड है, इसमें नर जनन अंग भी पाए जाएंगे और इसी में मादा जनन अंग भी पाए जाते हैं, ठीक है, एक एक पेयर आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है, दोनों के। कह रहा है शरीर के पश्च भाग यानी कि शरीर का जो पिछला वाला भाग होता है में केवल निषेचित अंडे तथा वर्धन की विभिन्न अवस्थाओं में भ्रूण होते हैं। तो जो पीछे वाला भाग होता है उसमें केवल कैसे होते हैं? हमारे फर्टिलाइज्ड एग होते हैं, ठीक है, फर्टिलाइज्ड एग यानी कि निषेचित अंडे होते हैं और वर्धन की विभिन्न यानी कि वृद्धि करने के विभिन्न अवस्थाओं में भ्रूण होते हैं, ठीक है। कह रहा है पिछले खंड में शरीर से पिछले खंड में शरीर से विलग होने की क्षमता होती है। तो जो पीछे वाला खंड होता है वो क्या हो जाता है? शरीर से अलग हो जाता है, ठीक है, विलग यानी कि शरीर से अलग होने की क्षमता भी इसमें देखी जाती है, ठीक है। टीनिया की हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट दूसरा वो तो था बाह्य आकार की, ठीक है, ये क्या आपका आंतरिक संरचना में अनुकूलक। अब इसके आंतरिक संरचना में किस तरह का परिवर्तन देखने को मिलता है, ठीक है, कैसा अनुकूलन करता है, एडेप्टेशन इन इंटरनल स्ट्रक्चर, इसमें लिखना है फर्स्ट पॉइंट, ठीक है। तो देह भित्ति यानी कि जो देह शरीर की जो बाहर वाली लेयर होती है उसे हम कहते हैं देह भित्ति, ठीक है, में मोटी तथा प्रतिरोधी क्यूटिकल पाई जाती है। मोटी और प्रतिरोधी, प्रतिरोधी मतलब कोई भी आएगा उससे अटैक करेगा तो वो क्या करेगा, उसकी रक्षा करती है, ठीक है।
इस पर पाचन रसों का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है। तो जो बाहर एक क्यूटिकल पाई जाती है, ठीक है, मोटी सी देहभित्ति, उस पर पाचक रसों का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है, अतः यह जंतु की पाचक रसों से रक्षा भी करती है, ठीक है। तो पाचक रसों से रक्षा करने का काम किसका है? देहभित्ति में मोटी एक प्रतिरोध क्यूटिकल होती है, उसका काम क्या होता है? रक्षा करना। दूसरा क्या लिखेंगे? आहार नाल अनुपस्थित होती है, ठीक है, इनमें कोई आहार नाल नहीं पाई जाती क्योंकि परजीवी का भोजन पहले से ही पचा पचाया होता है, ठीक है। कैसा होता है? पचा पचाया, जो भी हम लोग खाना खाते हैं पच जाता है, उससे वो क्या करते हैं? अपना भोजन ग्रहण करते हैं, ठीक है। तो इसमें कोई भी आहार नाल नहीं होती है। पचा पचाया भोजन पोषक की आंत से मिलता है, ठीक है। कहाँ से मिलता है? आंत से मिलता है, ठीक है। अतः द्रव्यीय तथा पचा हुआ भोजन शरीर की सतह द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है, ठीक है। तो इनका जो शरीर होता है उसकी सतह द्वारा उसको क्या कर लिया जाता है? अब्जॉर्ब कर लिया जाता है या अवशोषित कर लिया जाता है, ठीक है। थर्ड पॉइंट लिखेंगे कि उत्सर्जन तंत्र का कार्य इन जंतुओं में जल की मात्रा का नियंत्रण करता है। जो इनमें जो आपका उत्सर्जन तंत्र होता है, ठीक है, उसका काम क्या होता है? जल की मात्रा का नियंत्रण करना, ठीक है। ओस्मो रेगुलेशन जिसे हम कहते हैं, ठीक है। ओस्मो रेगुलेशन क्या करता है? जल की मात्रा को नियंत्रित करता है, ठीक है। शरीर के विभिन्न ऊतकों में यह पानी की मात्रा को अलग करता है। शरीर, इसके शरीर में जो भी टिश्यूज होते हैं उनमें क्या करता है? पानी की मात्रा को अलग करने का काम करता है। इससे परजीवी को भोजन का अवशोषण करने में सहायता मिलती है, ठीक है। तो भोजन का अवशोषण यानी कि भोजन का, अ, अवशोषण करने में सहायता मिलती है किसको? परजीवी को, ठीक है। नेक्स्ट लिखेंगे फोर्थ पॉइंट कह रहा है इनमें ऑक्सी अनाक्सी श्वसन होता है। कैसा होता है? एन एरोबिक रेस्पिरेशन, यानी कि ऑक्सीजन के बिना, ठीक है, O2 के बिना भी इनमें हम इनमें जो है श्वसन देखने को मिलता है, ठीक है। तो इसको कहते हैं अनॉक्सी श्वसन या एनारोबिक रेस्पिरेशन। फिफ्थ पॉइंट लिखेंगे इनमें संवेदी अंग नहीं पाए जाते, ठीक है। तो इनमें कोई भी आपके संवेदी अंग देखने को नहीं मिलते हैं, केवल स्पर्शक ग्राहक पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? स्पर्शक ग्राहक, ठीक है, जिसे हम टैंगो टैंगो रिसेप्टर्स कहते हैं। रेस्टेलम को छोड़कर शरीर के अन्य समस्त भागों में तंत्रिका तंत्र भी अविकसित होता है, ठीक है। कहाँ? केवल इसको छोड़कर, ठीक है, रोस्टेलम को छोड़कर शरीर के जितने भी भाग होते हैं सभी में तंत्रिका तंत्र जो है एब्सेंट होता है, ठीक है। तंत्रिका तंत्र शरीर के अन्य भागों में नहीं पाया जाता है, केवल रोस्टेलम में पाया जाता है, ठीक है। सिक्स पॉइंट में क्या लिखेंगे? जनन तंत्र अत्यंत जटिल होता है, ठीक है। जो आपका रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है इनमें वो कैसा होता है? कॉम्प्लेक्स होता है। शरीर का प्रत्येक देह खंड एक जंतु को प्रदर्शित करता है, ठीक है। तो शरीर में जितने भी खंड होते हैं वो क्या करता है? एक जंतु को प्रदर्शित करता है, क्योंकि प्रत्येक प्रत्येक में नर तथा मादा जनन अंगों की जोड़ी पाई जाती है, ठीक है। तो प्रत्येक खंड में क्या होता है? नर और मादा जनन अंग प्रत्येक खंड में पाए जाते हैं, इसलिए जो प्रत्येक खंड होता है वो क्या कर, वो क्या बताता है? एक जंतु को प्रदर्शित करता है, ठीक है। एक खंड अपने आप में एक जंतु होता है।
सेवन पॉइंट लिखेंगे कि अंडाशय अत्यधिक शाखान्वित रचना है। अंडाशय में क्या होते हैं, बहुत सारी शाखाएं निकली रहती हैं जिसमें असंख्य अंडों का निर्माण होता है, ठीक है, जिसमें बहुत सारे अंडे बनते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्या, आंतरिक, ठीक है, क्या हुआ आपका आंतरिक रचना में अनुकूलन। थर्ड पॉइंट आपका एक और रह गया, शरीर क्रियात्मक अनुकूलन। क्या है आपका, शरीर क्रियात्मक अनुकूलन, ठीक है, ये आप थर्ड हेडिंग डालेंगे, फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशन, ठीक है। तो इसमें किस तरह के परिवर्तन देखने को आपको मिलते हैं, फर्स्ट पॉइंट लिखेंगे, जंतु की दैहिक क्रियाएं ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में भी पूरी हो सकती हैं, ठीक है। यानी कि जो आपका जंतु होता है टीनिया, उसकी जितनी भी दैहिक यानी कि उसकी जो फिजिकल बॉडी है उसकी जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं वो ऑक्सीजन के बिना भी पूरी हो जाती हैं, ठीक है। कह रहा है ग्लाइकोजन के ऑक्सी जागरण या किण्वन द्वारा ऊर्जा उत्पन्न होती है। तो इनमें ऊर्जा किससे मिलती है, जो ग्लाइकोजन होता है इसका क्या होता है, फर्मेंटेशन होता है, ठीक है, इससे इनको ऊर्जा मिलती है, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या लिखेंगे, यह है पोषक के परिसरण, ठीक है, दाब के साथ संतुलन स्थापित रखता है, ठीक है, किसके साथ, परिसरण के, परिसरण दाब, जिसे जिसे हम ऑस्मोटिक प्रेशर कहते हैं, ठीक है। <clears throat> तो इसके साथ क्या करता है, ये संतुलन को बनाए रखता है। परजीवी के शरीर के भीतर तथा बाहर परिसरण दाब समान रहता है, शरीर के भीतर और शरीर के बाहर, ठीक है, जो दाब है परिसरण दाब वो कैसा रहता है, समान रहता है, ठीक है, बराबर रहता है, जिससे पानी के विनिमय में कोई कठिनाई नहीं होती। अगर दाब शरीर के अंदर अगर ज़्यादा दाब हो जाएगा तो जो है वाटर अंदर नहीं जाएगा, ठीक है, बाहर अगर दाब ज़्यादा हो जाएगा तो पानी अंदर चला जाएगा, ठीक है। तो ये क्या करता है, दाब समान रहता है, इसलिए पानी विनिमय में कोई कठिनता नहीं आती, ठीक है। थर्ड पॉइंट लिखेंगे कि क्रियात्मक रूप से टीनिया का जो शरीर होता है, ठीक है, क्रियात्मक रूप से टीनिया का शरीर पचा हुआ द्रव भोजन ग्रहण करने के अनुकूल है, ठीक है, कैसा है, ये केवल पचा हुआ भोजन ग्रहण करने के अनुकूल होता है, ठीक है, उसे पोषक की आंत से प्राप्त होता है, जो उसे कहाँ से मिलता है, पोषक की आंत से, ठीक है, जिसमें वो रहता है, ठीक है, उससे उसको प्राप्त हो जाता है। फोर्थ पॉइंट लिखेंगे कि टीनिया पोषक की आंत में म्यूकस उत्पन्न करने वाले करने के लिए उत्तेजित करता है, जो परजीवी के चारों ओर एक रक्षात्मक आवरण बना लेता है। म्यूकस क्या होता है, एक एक तरल पदार्थ होता है, क्या होता है, तरल पदार्थ। तो इसको उत्तेजित करता है जिससे कि म्यूकस क्या हो, उत्पन्न हो, ठीक है, उत्पन्न करने के लिए उत्तेजित करता है आंत को, ठीक है। और क्या करता है, परजीवी के चारों ओर एक रक्षात्मक आकर आवरण बना लेता है, ठीक है, परजीवी के चारों ओर क्या करता है, एक रक्षात्मक आवरण का निर्माण कर लेता है। ये फोर्थ पॉइंट में लिखना है। फिफ्थ पॉइंट क्या लिखेंगे, जो हमारा परजीवी होता है कुछ एंटी एंजाइम उत्पन्न करता है। तो परजीवी में क्या देखने को मिलते हैं भाई, एंटी एंजाइम्स देखने को मिलते हैं, ठीक है, जिनको ये क्या करता है, रिलीज करता है, जिससे जंतु पर पोषक के पाचक रसों का प्रभाव नहीं होता है, ठीक है। तो हमारी आंत में जो भी पाचक रस निकलते हैं उनका उस पर टीनिया जंतु पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है, क्योंकि ये क्या करता है, एंटी एंजाइम उत्पन्न करता है, ठीक है। तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड वाला, ठीक है, जो कि आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन था। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए thank you. अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो भाइयों।